नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं बात करूंगा UPTET 2018 की आंसर की के बारे में। इस वीडियो में आपके सभी प्रश्नों के जवाब मिल जाएंगे जो आप विभिन्न कमेंट बॉक्स में पूछा है, जैसे कि किन प्रश्नों में केवल नंबर मिलेंगे और किन प्रश्नों के विकल्पों में बदलाव होगा। और उसके बाद में ये भी बात करेंगे कि ओएमआर में कौन सी गलती अक्षम्य है और कौन सी क्षम्य है, क्योंकि लगातार विद्यार्थी पूछ रहे थे कि किसी का रोल नंबर गलत हो गया, किसी के पिताजी का नाम या माँ का नाम। और उसके बाद में जो है ये भी चर्चा करेंगे कि किन विद्यार्थियों के नंबर बढ़ेंगे। बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे हैं कि क्या सर आपत्ति करने वालों के ही क्या केवल नंबर बढ़ेंगे, तो इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले जो नए व्यूअर हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद में ये बेल आइकन है, इसको भी क्लिक कर दीजिए। अगर आप लोग किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए है, खास तौर से शिक्षक भर्ती के लिए। इस चैनल में आप लोगों को विभिन्न भर्तियों के अलावा करंट अफेयर्स इत्यादि भी उपलब्ध कराया जाता है। तो दोस्तों लगभग 10 प्रश्न ऐसे हैं जो विवादित हैं और उनमें से लगभग 8 प्रश्न ऐसे हैं जिनमें बदलाव होगा और 4 प्रश्न ऐसे हैं जिनके केवल नंबर मिलेंगे और सभी को मिलेंगे, उसमें कोई संशोधन नहीं होगा, केवल नंबर ही देना पड़ेगा क्योंकि वो प्रश्न ही गलत हैं। और कुछ प्रश्न ऐसे हैं जिनके विकल्पों में बदलाव किया जाएगा। तो आइए सबसे पहले ये देखते हैं कि ऐसे कौन से प्रश्न हैं जिनके केवल नंबर मिलेंगे सभी विद्यार्थियों को। पहला क्वेश्चन है, ये आप लोगों ने कल देखा होगा, बहुत चर्चा हुई है इस प्रश्न के बारे में कि सीखने के वक्र अभ्यास द्वारा सीखने की मात्रा, गति और प्रगति की सीमा को ग्राफ पर प्रदर्शित करते हैं, यह किसने कहा था? तो ये मिल गया है कि इसको गेट्स व अन्य ने कहा था और ये चारों विकल्प में नहीं है, तो इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, कोई विकल्प ऐसा नहीं है कि किसी विकल्प को दे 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 आयोग अगली आंसर की में, तो इसका जो नंबर है वो सभी विद्यार्थियों को मिलेगा। ये देखिए इसका उत्तर ये दिया हुआ है, मैंने कल दिखाया भी था और इसकी आपत्ति आप लोगों के लिए मैंने भी भेज दिया है। सीखने के वक्र अभ्यास द्वारा सीखने की मात्रा, गति और उन्नति की सीमा का ग्राफ पर प्रदर्शन करते हैं, गेट्स व अन्य। यह एक पुस्तक नहीं, कई पुस्तकों में दिया हुआ है। इसके बाद में जो अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शिक्षण सूत्र नहीं है? तो जो आयोग की आंसर की आई है उसने माना है निगमन से आगमन की ओर, जबकि शिक्षण के जो सूत्र हैं उसमें सभी हैं, चारों हैं। आगमन से निगमन भी है, निगमन से आगमन भी है, सरल से कठिन है, मूर्त से अमूर्त भी है और अनिश्चित से निश्चित है। तो इसके भी नंबर सभी को मिलना तय है। तो इस प्रश्न में भी आपको नंबर मिलना चाहिए। इसके बाद में जो अगला प्रश्न है कि कौन संस्कृत में है, कौन सा स्वर ह्रस्व नहीं होता है, तो इसके बारे में भी ये पता चल गया है कि इसमें जो विकल्प हैं वो दो विकल्प हैं, इसलिए ये प्रश्न गलत हो जाएगा और या तो इसके दो नंबर देंगे, नहीं तो इसमें सबको नंबर देना चाहिए, क्योंकि ये प्रश्न ही एक तरीके से गलत माना जाएगा। क्योंकि दो विकल्प को देखते विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं। और जो प्रश्न इस तरीके के होते हैं जिसमें विकल्पों में गलत मतलब विकल्प का चुनाव किया है आंसर की में पीएनपी ने, तो उसमें विकल्प बदलेंगे। जैसे कि ये हिंदी भाषा वाला प्रश्न जो आया था, स्पष्टता, आत्मविश्वास, विषय की अच्छी पकड़ और प्रभावशाली सब भाषा, तो इसमें तो विकल्प चेंज हो जाएंगे, तो किसी का कम किसी का ज़्यादा। हालांकि ये तो सभी विद्यार्थियों का सही है, इन्होंने गलत इसको किया है, तो इनमें तो विकल्पों में बदला जाएगा, यानी कि इसका आंसर बदल दिया जाएगा। लेकिन जिन प्रश्नों की मैं बात कर रहा था उसमें सभी को नंबर दिया जाएगा। इसी तरीके से एक पर्यावरण वाला प्रश्न है, बहुत सारे विद्यार्थी कहते हैं सर इसमें कंप्लेन नहीं करना चाहिए क्योंकि ये ज़्यादातर विद्यार्थियों का ये प्रश्न सही है और उन्होंने रेखा शर्मा ही लगाया था और रेखा शर्मा को आयोग ने माना भी है। लेकिन इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा ऐसे विद्यार्थियों को हो जाएगा, यानी कि नुकसान किसी के नहीं है, केवल फ़ायदा है। जिन्होंने सही किया है तो उनको तो नंबर उनका कटेगा नहीं, और जिनका गलत है उनको नंबर मिल जाएगा। तो इसलिए ये एक नंबर इस प्रश्न से भी मिलना तय है अगर पीएनपी इस प्रश्न को हटाता है। हालांकि ये अभी देखना है कि हटाता है कि नहीं हटाता है, लेकिन चूँकि आउट ऑफ सिलेबस है इसलिए इस प्रश्न को हटाना चाहिए। मैं बता भी चुका हूँ अपने पिछले वीडियो में कि 2017 में एक कोर्ट केस चल रहा है जिसमें चार चार प्रश्नों को लेकर के आपत्ति की गई थी और वो मामला सुप्रीम कोर्ट से फिर से हाई कोर्ट में आया है। तो इस वजह से ये प्रश्न को हटा देना चाहिए और ये इसका नंबर सबको मिलना चाहिए। तो कुल मिलाकर के लगभग तीन या चार नंबर टोटल सभी विद्यार्थियों को मिलेंगे। और उसके बाद में जो बाकी के प्रश्न हैं, जैसे गिरोह की अवस्था की जो उम्र पूछी गई है, कुछ और भी प्रश्न हैं, तो उनके जो है विकल्प बदले जाएंगे। तो इसलिए आप लोग ये मान के चलिए किसी का नुकसान नहीं होगा। अब हम लोग बात करते हैं कि ओएमआर में कौन सी गलती अक्षम्य है। विद्यार्थी लगातार जिस दिन से परीक्षा हुई उस दिन से पूछ रहे थे, चूँकि पेपर में कई बार आया कि कोई कटिंग नहीं होनी चाहिए ओएमआर में। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो ओएमआर में जो काला करने वाले जो पॉइंट बने हैं, अगर उनमें कोई गलती नहीं है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं। ख़ास तौर से जो नीचे का पोर्शन है, जहाँ पर आपने मैनुअली लिखा है माता जी का नाम, अपना नाम या प्रश्नों की संख्या इत्यादि, तो अगर आपने ये नहीं भरे हैं या ये भरने में कोई गलती कर दिया है तब कोई समस्या नहीं है। लेकिन अगर आपने बुकलेट की सीरीज गलत भर दी है या भाषा का चुनाव गलत काला कर दिया है या एक से अधिक प्रश्नों को काला कर दिया है या रोल नंबर भरने में जो काला करने वाली जो जगह होती है उसमें, यानी कि आप एक ये ओएमआर है, इस तरीके से अगर कोई गलती कर दी है, यानी कि आप लोग देख रहे हैं अगर यहाँ पर भी कोई गलती कर दी है वो भी क्षम्य है, अगर उसमें भी आपने कटिंग कर दी है उसमें भी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम यहाँ पर है, अगर आपने यहाँ पर कोई गलती कर दी है रोल नंबर भरने में या रजिस्ट्रेशन नंबर भरने में, तब आपकी ओएमआर नहीं जांची जाएगी। और इसी तरीके से नीचे यहाँ पर लिखना था, जैसे माँ का नाम लिखना था, प्रश्नों की संख्या लिखनी थी, सिग्नेचर करना था, अगर यहाँ पर कोई भी गड़बड़ी हुई है तो उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये जो आपकी ओएमआर हैं ये कंप्यूटर से चेक होंगी और कंप्यूटर जो रिटर्न राइटिंग होती है उसको नहीं रीड करता है, वो केवल जो आप लोग ये काला करते हैं केवल उसको रीड करता है और उसी से आपका रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह लेता है। इसी तरीके से अगर प्रश्न पुस्तिका सीरीज है, आपने यहाँ पर सही से काला किया है जो आपकी सीरीज है, और यहाँ पर आपने कोई गलती कर भी दिया है, ओवर राइटिंग भी की है, तब भी आपकी कॉपी चेक होगी। बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे थे कि आ, मैंने पहले पेंसिल से काला किया है, फिर पेन से काला किया है, तो क्या मेरी ओएमआर चेक होगी? तो चेक होगी, बिल्कुल उसमें काला दिखना चाहिए, काला रीड में आना चाहिए और कोई समस्या नहीं है। तो ठीक है दोस्तों, ये आपकी ओएमआर वाली समस्या का समाधान। और अब तक ऐसी सूचना मिल रही है, मैं इस समय पीएनपी कार्यालय के पास में ही हूँ, तो कि लगभग 2000 से अधिक आपत्तियाँ हो चुकी हैं। कल बहुत सारे विद्यार्थियों को मालूम नहीं था फॉर्मेट, तो इस वजह से ज़्यादा विद्यार्थी कल आपत्ति नहीं कर पाए थे, ऑब्जेक्शन नहीं कर पाए थे। लेकिन आज बहुत सारे विद्यार्थियों को मालूम हुआ और लगातार विद्यार्थियों ने आपत्तियां की हैं। जिन विद्यार्थियों ने कल आपत्तियां की थी उन्होंने आज भी की हैं, कुछ और प्रश्नों में दोबारा भी ईमेल के विद्यार्थियों ने किया है। और एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, जो नए विद्यार्थी होंगे उनको नहीं मालूम होगा, वो पूछ रहे थे कि क्या केवल आपत्ति करने वालों के नंबर बढ़ेंगे? तो नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपकी आपत्तियां ली जा रही हैं केवल जो नई रिवाइज्ड आंसर की आएगी उसके लिए, और जो रिवाइज्ड आंसर की होगी तो उससे आपका रिजल्ट बनेगा और वो सबके लिए होगी। तो ठीक है, रिवाइज्ड आंसर की आएगी तब आपका आंसर बनेगा, तब आप लोग अपने नंबर देखिएगा और वो सबके लिए होगा।
और जो विद्यार्थी इस फॉर्मेट पे बना नहीं पा रहे हैं, वो किसी मित्र से बनवा के ले लें और अपनी ईमेल से या अपना रोल नंबर डाल के एक अलग से उसको भेज दें। चूँकि ये मैसेज चला जाए कि बहुत सारे विद्यार्थियों ने कंप्लेन किया है, बहुत सारे विद्यार्थियों ने ऑब्जेक्शन किया है, ताकि दोबारा जब रिवाइज आंसर की आए तब उसमें कुछ गड़बड़ी ना होने पाए, इसलिए दबाव बहुत ज़रूरी है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।